Rajasthan में कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं ने भाजपा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। कोटा में कांग्रेस नेताओं पर सरकार द्वारा की जा रही कार्रवाई के बाद अब कांग्रेस ने आंदोलन की चेतावनी दे दी है। भारतीय जनता पार्टी से कांग्रेस में शामिल हुए पूर्व विधायक Prahlad Gunjal और आरसीए के पूर्व उपाध्यक्ष अमीन पठान के खिलाफ सरकार द्वारा की गई कार्रवाई को लेकर कांग्रेस उसका विरोध जता रही है। कांग्रेस नेताओं का कहना है कि जैसे ही मतगणना पूरी होगी कांग्रेसी कार्यकर्ता सड़कों पर दिखाई देगा और भाजपा सरकार के खिलाफ अपना विरोध व्यक्त करेगा। कांग्रेस नेताओं ने शनिवार को कोटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर भाजपा सरकार पर बड़े आरोप लगाए हैं। कांग्रेस महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष राखी गौतम ने आरोप लगाया है कि Prahlad Gunjal और अमीन पठान जब भाजपा में थे तब इन्हें कोई आपत्ति नहीं थी, मगर जैसे ही ये दोनों कांग्रेस में शामिल हुए वैसे ही भाजपा के नेताओं ने इन पर कार्रवाई करते हुए उनके क्रेशर पर नियम विरुद्ध कार्रवाई करने का प्रयास किया। उन्होंने कहा कि संपूर्ण दस्तावेज होने के बावजूद भी भाजपा जानबूझकर कांग्रेस पदाधिकारी को परेशान कर रही है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि केवल चार तारीख का इंतजार है। तो वहीं कांग्रेस के देहात जिला अध्यक्ष भानु प्रताप सिंह ने आरोप लगाते हुए कहा कि भेदभावपूर्ण तरीके से प्रशासन द्वारा क्रेशर सीज करने की कार्यवाही की गई है। उन्होंने कहा कि क्रेशर तो ऐसी चीज है जिसे शुरू करने से पहले ही कई विभागों की एनओसी लेनी होती है। उन्होंने कहा कि 2032 तक क्रेशर संचालित करने के दस्तावेज उनके पास है, उसके बाद भी उस पर कार्रवाई की जा रही है। भानु प्रताप सिंह ने कहा कि अमीन पठान के मकानों को जबरन अल सुबह तोड़ा गया। कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता अनूप ठाकुर ने कहा कि भाजपा के साथ आने वालों पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही, जबकि दर्जनों ऐसे पदाधिकारी हैं जो भ्रष्टाचार में लिप्त थे। उन्होंने कहा कि जैसे ही वह भाजपा में शामिल हुए उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, कोई कार्रवाई नहीं हो रही। उन्होंने आगे कहा कि ईडी, सीबीआई का दबाव डालकर उन्हें भाजपा में शामिल किया गया है। उन्होंने प्रवर्तन निदेशालय को परिवर्तन निदेशालय का नाम देते हुए कहा कि जो लोग भाजपा में नहीं गए उन पर जबरन कार्रवाई की जा रही है। तो वहीं आपको बता दें कि केशवराय पाटन विधायक सीएल प्रेमी ने भी ये कहा कि हम सब ये चाहते हैं कि जो भी कांग्रेस से bjp में जा रहा है उस पर ईडी, सीबीआई की कार्रवाई नहीं हो रही है, मगर जैसे ही bjp से कोई कांग्रेस में आता है तो उस पर कार्रवाई शुरू हो जाती है। Bureau report, Punjab Kesari, Rajasthan.